Example number 10. A copper rod of diameter 1 centimeter and length 8 centimeter is drawn into a wire of length 18 meter of uniform thickness. Find the thickness of the wire. अब हमें ये कहा गया कि हमारे पास एक कॉपर की रॉड थी जिसका डायमीटर 1 सेंटीमीटर था और जिसकी लेंथ 8 सेंटीमीटर थी, उसे हमने दूसरे शेप में कन्वर्ट कर दिया, यानी कि एक तरह से वो भी सिलेंड्रिकल शेप ही है, लेकिन जब हमने उसे कन्वर्ट किया दूसरे शेप में तो उसकी लेंथ हमने इंक्रीज़ कर दी। अब हमने लेंथ इंक्रीज़ कर दी उसकी, तो एक तरह से हमने उसे और ज़्यादा थिन कर दिया होगा, यानी कि उसे पतला कर दिया होगा। तो एक तरह से हमने उसका रेडियस चेंज कर दिया है। सो, यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो हमारे पास मटेरियल पहले था उतना ही मटेरियल हमारे पास अब भी है। तो जो वॉल्यूम पहले थी इस रॉड की उतनी ही वॉल्यूम अब भी होगी। तो we can say the volume of rod equal the volume of the wire. Volume of wire में हम रेडियस देखेंगे कि वायर का कुछ रेडियस आएगा, उसे हम आर डब्ल्यू लिख लेते हैं, और रॉड का कुछ रेडियस होगा उसे हम सिंपली आर ही छोड़ देंगे। तो हम लिख पाएंगे that is pi r square h. H यहाँ पर एक तरह से लेंथ को बता रहा है, आर रेडियस है, equal pi r W square H. R W, W सिर्फ यहाँ पर वायर के रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर डब्ल्यू का कुछ और मीनिंग नहीं है। इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ हम ये देख सकते हैं कि लेंथ जो नए वायर की हमारे पास, जो वायर की लेंथ है हमारे पास वो मीटर्स में गिवन है, लेकिन जो हमें रॉड गिवन थी उसकी जो लेंथ या फिर हम कहें डायमेंशंस थी वो सेंटीमीटर में थी। तो सिंपली हम जो हमें लेंथ गिवन है 18 मीटर उसे सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट कर लेंगे तो वो आ जाएगा 1800 सेंटीमीटर। तो ये होगा that is pi r square h equal pi r W square h. तो यहाँ पर पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और हमारे पास आएगा r square h equal r W square h dash. और एच डैश हम यहाँ इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि जो वायर की लेंथ है वो कुछ और है, तो इसलिए हम यहाँ पर डैश लगा के इसे थोड़ा सा डिफरेंट कर देते हैं, अलग कर देते हैं, क्योंकि दोनों चीज़ सेम नहीं है। तो नेक्स्ट हम सारी वैल्यूज़ को यहाँ पुट कर देंगे तो एक तरह से जो हमारे पास आएगा वो आएगा R W square multiplied by 1800 equal one upon two का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 8। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे ये आएगा r square equal one upon nine hundred, और हमें यहाँ पर आर स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें तो यहाँ पर आर चाहिए। तो जब हम इसका अंडर रूट करेंगे तो वो आएगा r equal one upon thirty centimetre. तो वायर की जो रेडियस है वो आ जाएगी वन अपॉन थर्टी सेंटीमीटर। लेकिन अगर हम क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो वहाँ पर हमसे ये कहा गया कि हमें वायर की थिकनेस बतानी है, और थिकनेस किसी भी चीज़ की डायमीटर होती है।
तो वायर की डायमीटर होगी टू are, तो हम two multiplied by one upon thirty करेंगे तो हमारी डायमीटर आ जाएगी जो कि होगी one upon fifteen centimetre, which will be approximately zero point six seven millimetre.